पाच ऐसे स्किल जो 2023 में आपको सक्सेस्फुल बनाने में बहुत ज्यादा हिल्प कर सकते हैं आईए इस वीडियो में जानते हैं पहला नंबर वान इस कम्यूनिकेशन पॉब्लिक स्पीकिंग चाहे आप एक स्टूडेंट हो जो इंटर्व्यू देने जा रहे हो चाहे आप टीम लीडर हो प्रोजेक्ट मैनेजर हो कोई भी हो आपको पॉब्लिक स्पीकिंग कम्यूनिकेशन आनी ही चाहिए आपको सीखना ही पड़ेगा अगर आपने सीखनी है क्योंकि everything at the end of the day is communication आप आपके अंदर के ideas आपके अंदर के emotions आपके अंदर जो भी knowledge है वो दूसरों तक communication के थ्रू ही पहुचा सकते है it could be email communication it could be written communication verbal communication nonverbal communication but आपको communication आना ही चाहिए so the first skill that you need to have for success is public speaking and communication number two sales or marketing now यह नहीं फरक पड़ता कि आपको कितना आता है यह फरक पड़ता है कि क्या आप अपने आपको project कर पा रहे है अपने आपको market कर पा रहे है क्या आप sales कर पा रहे है sales is a service as they say and marketing yourself is very much required तो अगर आप interview देने जा रहे है आप अपने आपको कितने अच्छे से sell करते है अगर आप किशी को कोई concept सिखा रहे है वो concept आप कितने अच्छे से किशी को सिखाते है ultimately all it boils down to is the sales how good you are at sales so very very important कि आपको 2023 में sales के तरफ से अपना perspective change करना है अगर आपको भी लगता है कि sales बहुत ही you know below the belt thing है and it's not something that you really need to learn change your perspective sales is a service आपको 2023 में successful होने के लिए sales सीखने की बहुत जाला जरूबत है second skill to learn is sales and marketing जो तीसरी चीज है जो कि we can't avoid it we may hate it or we may love it and that is technology आपको हो सकता है अच्छा नहीं लगे कि क्या नहीं नहीं टेक्नोलजी आ रही नहीं एविलूशन हो रहा है पर अगर आपको successful होना है तो आपको जानना पड़ेगा कि what is AI artificial intelligence क्या है chat GPT क्या है क्या है कौन सी field में यूज कर सकते हैं अब क्या नया automation कर सकते हैं क्या सीख सकते हैं AI और स्पेशली चैट GPT के बाद life काफी बदल गई है क्या आपने अपनी life बदली है क्या आपने नहीं चीज़े सीखना सुरू किया है नहीं नहीं एक्सपरिमेंट करने सुरू किया है अगर नहीं तो इस इस ताइम फो यू अगर आप एक लोग के साथ भी काम करें तो लोगों की टीम है या आप दो तीन फ्रीलाइंस के साथ काम करते हैं या आपकी हजारों की टीम है अगर आपको मैनेजमेंट लीडर्शिप यह सारी चीज़ें नहीं पता हैं इस दा हाइटम तो लर्न कैसे आप अच्छे से डेल अपनी टीम को मैनेज करें में मदद करती हैं क्या क्या चीज़ें जो आपकी टीम को डिस्ट्राइक करती हैं कैसे आप उससे ओवर कर सकते हैं तो यह जो सारे कॉंचप्ट है विच इन लाज अम्ब्रेला ओफ मैनेजमेंट अन लीडर्शिप यह आज भी आभी भी रेलेव सीखने की जुरुवत है जो कि sadly हमारी education system में जादर नहीं बता जाता है वो है learning about finance कैसे आपका income क्या है आपका outflow क्या है आपका asset क्या है आपकी liabilities क्या है आपका per month क्या balance card है जब तक आप यह नहीं सीखोगे आपको नहीं पता होगा कि आपको next level आपका क्या होगा आपको grow कि कितने परसंट करना है you know as they say numbers don't lie and if you don't understand your numbers there is a problem so the पांच भी स्किल जो आपको सीखने की बहुत आज़रोत है that is about finance and budget and numbers all right so यह था आज का एक बहुत ही short crisp and to the point video जो पांच स्किल्स आपको 2023 में सीखने के जरुवत है जो आपको successful बना सकती है number one as I said is communication and public speaking number two है learning about sales and marketing number three learning about technology artificial intelligence machine learning etc etc number four is all about learning management and leadership skills and number five is learning about finance and numbers etc I hope आप इस पे 2023 में काम करेंगे and I wish you all the best keep me posted और प्लीज कॉमेंट करके बजाये कि और किस टाइप के वीडियो आपको चाहिए अगर आपको यह वीडियो अच्छे लग रहे है प्लीज क्लिक ऑन लाइक बटन सब्सक्राइब अगर तक नहीं किया तो कर लीजे और प्लीज हमें बताइए कि आपको किस तरह के और वीडियो चाहिए कि आपको कम्मुनिकेशन पे और वीडियो चाहिए स्टोरी टेलिंग पे और वीडियो चाहिए लिडियर्शिप लेसंस पे और वीडियो चाहिए I will be more than happy to create that for you thank you so much as I say every time until next time keep learning keep growing and keep going out of your comfort zone this is Haritur Shivasto I'm gonna see you next time until then take care stay safe and stay blessed